हाँ भाई, क्या हाल चाल है दोस्त? अ, यार वीडियो पे काफ़ी सारे अलग अलग वीडियोस पे सवाल आया हुआ था ये कि अ, अगर इंडिया में आपका ऑलरेडी एच वन हो चुका है और आप स्टिल इंडिया में हैं, आपका एम्प्लॉयर आपको यहीं आप यहाँ पे या तो लेके आना चाह नहीं रहा है या लेके नहीं आ पा रहा है because of some reasons, maybe उसके पास इतने प्रोजेक्ट्स नहीं हैं आपके लिए या कोई और वजह है, और ऐसे टाइम पे क्या करना चाहिए और किस तरह से करना चाहिए, इस बारे में आज की वीडियो में बात करते हैं। ऑफ कोर्स ऐसा नहीं कि जो मैंने बोला वो ही ठीक है, बट मैं सिर्फ अपनी राय शेयर कर रहा हूँ क्योंकि आ, मैंने आ, इंडिया में भी एज ए सब कॉन्ट्रैक्टर काम किया है, अमेरिका में भी एज ए सब कॉन्ट्रैक्टर भी काम किया है, एज ए फुल टाइम एम्प्लॉई भी काम किया है, और आ, इंडिया में ऑफ कोर्स मैंने पूरी अपनी ऑलमोस्ट आधी लाइफ निकाली है और यहाँ पे भी मेरे को आठ नौ साल हो गए अमेरिका में रहते हुए। तो based on all those experiences I can I think I can share some insights और सम मे बी ऑब्जर्वेशंस। तो यार मेरे हिसाब से पहले बात करते हैं क्या करना चाहिए और दूसरा उसको कैसे करना चाहिए। तो सबसे पहले यार आपको ये समझना चाहिए कि जो H1b visa है उसमें बहुत सारा लक चाहिए होता है, क्योंकि उसको जो अप्लाई करने के लिए उसके लिए जो बेसिक क्वालिफिकेशन चाहिए होता है, जैसे कि आपको पता है या तो आपके पास चार साल की एजुकेशनल डिग्री होनी चाहिए, फॉर एग्जांपल बी टेक या बी ई आपने अगर किया है तो, या फिर तीन साल की डिग्री जैसे कि B com, B S C, I T, B C A, B A वगैरह जो भी, प्लस में तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस। जब आपके पास ये दोनों चीज़ें हो जाती हैं तो अमेरिकन एम्प्लॉयर जो आपका प्रॉस्पेक्टिव एम्प्लॉयर है वो आपका वीज़ा फाइल करने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो उसके साथ। लेकिन जैसे ही आप अपना H1b की एप्लीकेशन डालते हो, आपको पता है कि बहुत सारी एप्लीकेशंस आती हैं और उसके बाद एक डीडीए के फ्लैट की तरह लॉटरी निकलता और उस लॉटरी में जिसका नंबर आ गया वो बंदा यहाँ पे आ सकता है, मतलब उसका H1b पिक हो जाता है। तो इसके अंदर बहुत सारा लक भी इंक्लूडेड है। सो इट डजेंट मैटर कि आपने पीएचडी किया है या आपने B S C I T किया है या बी कॉम किया है, इनिशियल स्टेज पे आप क्वालिफाई करके उसके बाद it's it's you know just pure luck. तो अगर आपको H1b मिला है तो you you are fortunate to get it. मैं भी फॉर्चुनेट था, मेरा पहली बार में पिक हो गया था। मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स ऐसे जिन्होंने तीन तीन चार चार बार अप्लाई किया तब जाके हुआ, किसी का अभी तक भी नहीं हुआ। तो uh, सबसे पहली बात तो यार ये आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है, तो इसको एब्सोल्युटली मेरे हिसाब से आपको वेस्ट नहीं करना चाहिए। रीज़न चाहे कुछ भी हो, आपका एम्प्लॉयर अगर आपको यहाँ पे नहीं लेके आ पा रहा है then absolutely you should do every damn thing possible to get here. इधर अब अब बात करते हैं कि वो कैसे करना है, ठीक है। ये तो पता चल गया कि यहाँ पे आना चाहिए ऑफ कोर्स, नहीं तो एक बार H1b निकल गया हाथ से तो उसके बाद फिर दोबारा लक कितना काम करेगा कितना नहीं करेगा, दोबारा लगेगा नहीं लगेगा वो पता नहीं। तो इसको आप कैसे इसका फ़ायदा उठा सकते हो इस सिचुएशन में खासकर। तो नंबर वन तो मैं कहूँगा यार जो आपका एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयर है उससे जाके नेगोशिएट करो। <clears throat> अ, मैंने काफ़ी जो जब मैं छोटी कंपनी में काम करता था, छोटी कंपनीज़ में, तो मैंने जो बिज़नेस के ऑनर हैं उनके साथ, जैसे उन लोगों के साथ काफ़ी क्लोज़ काम किया, तो मेरे को थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन है कि वो लोग किस तरह से सोचते हैं एटसेट्रा। तो मेरे हिसाब से यार आपको यही करना चाहिए कि सबसे पहली बात तो आपको फिगर आउट करना चाहिए कि क्या रीज़न है कि आपका एम्प्लॉयर आपको H1b आपका पिक हो गया, उसके बाद भी स्टैम्प करा के अमेरिकन नहीं लेके आ रहा है। यूजुअली उसके दो ही रीज़न होंगे, ऑफकोर्स ज़्यादा भी हो सकते हैं, लेकिन प्राइमरीली I would say दो रीज़न होंगे। नंबर एक, उन्होंने अगर आपका वीज़ा फाइल वगैरह कराया है तो उनको आपके अंदर कुछ लगता होगा तभी फाइल कराया है, वरना तो इतना ही पैसे और एफर्ट्स एम्प्लॉयर जल्दी से लगाता नहीं है प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो आ, फिर भी आपको अगर नहीं लेके आ पा रहा तो प्राइमरीली जो रीज़न होगा वो ये होगा कि आपके एम्प्लॉयर के पास यहाँ पे इनफ प्रोजेक्ट्स नहीं है जिससे कि आप आओ और उन प्रोजेक्ट्स में आ, काम करना शुरू करो, जिससे कि अपनी सैलरी भी निकालो आप और अपने एम्प्लॉयर को भी दो तीन गुना पैसे कमा के दे सको। पहला रीज़न ये हो सकता है उनके पास प्रोजेक्ट्स नहीं है। दूसरा रीज़न ये हो सकता है कि यार अभी उन्होंने फ़ाइल कर दिया बट समहाउ दे फील कि you are not ready maybe because of your skill set और your com skills और जो भी रीज़न हो सकता है, ठीक है। तो आपको uh, ये फिगर आउट करने का ट्राई करना है कि दोनों में से कौन सा रीज़न है। प्राइमरीली फर्स्ट वन ही होता है, और एच आर से इंडिया में बात करके या जान पहचान निकाल के कहीं ना कहीं से I am sure you can figure this out. Once you figure it out, chances are कि आप फर्स्ट बकेट में आओगे, सेकंड में होते तो शायद आपका इनिशियली वीज़ा फाइल के लिए जाता ही नहीं। उसके बाद आपको पता चल गया कि मेरा एम्प्लॉयर इसलिए नहीं लेके आ पा रहा है मेरे को क्योंकि अमेरिका में उनके पास प्रोजेक्ट्स नहीं है। तो अभी आपको ये करना है कि जो भी आपका यहाँ पे अमेरिका में जो मेन इंचार्ज है उसके साथ आपको नेगोशिएशन करना है। और नॉर्मली देखो, नेगोशिएट में मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नॉर्मली हमें बचपन से सिखाया जाता है कि नेगोशिएट मतलब one will be losing the the bet and other one will be winning it. That's not how negotiation works, at least in my observation. The negotiation means कि दोनों पार्टी थोड़ा सा विन कर रही है, थोड़ा सा लूज कर रही है, थोड़ा सा सेक्रीफाई कर रही है। That's why it's called negotiation, right? Both of the parties will have some odds and even. तो जब आप नेगोशिएशन करने जाओ तो देखो, आप उनकी अगर नीड समझोगे तो उनकी नीड इस टाइम पे ये है कि ऑफ कोर्स उनको बंदा तो यहाँ पे चाहिए, तभी उन्होंने वीज़ा आपका फाइल किया, बट उनके पास अभी प्रोजेक्ट्स नहीं है, so they can't afford to pay you money, right. और आपके साथ उधर प्रॉब्लम ये है कि आपको अमेरिका तो जाना है, आपका वीज़ा भी स्टैम्प हो चुका है, और जितना लेट आप वहाँ पे करते जाओगे उतना आपके लिए नुकसान है, क्योंकि तीन साल का वीज़ा आपको मिला है, उसमें से अगर आपके एक दो साल वहीं पे खर्च हो गए तो उसके बाद बड़ी दिक्कत होगी फिर यहाँ पे किसी एम्प्लॉयर को आपको सिर्फ एक साल के लिए इनिशियली लेके आने में। तो ये दोनों प्रॉब्लम्स हमें पता चल गई। अब हम बात करते हैं कि पॉजिटिव साइड की, कि ये दोनों को क्या चाहिए। हमारे एम्प्लॉयर को क्या चाहिए, कुछ ऐसा जुगाड़ जिसमें मेरे को पैसे भी कम देने पड़े और यहाँ पे मैं उससे कुछ बंदे से उसका लेवरेज कर पाऊँ। और हमें क्या चाहिए, अमेरिका आना चाहिए, एटलीस्ट H1b पे एक बार यहाँ पे आना है, उसके बाद तो देख लेंगे। ये फर्स्ट ऑब्जेक्टिव होना चाहिए। तो आपको अपने एम्प्लॉयर के पास जाना है और जाके यही बोलना है कि बेशक मेरे को आप सैलरी कम दे दो, I understand आपके पास प्रोजेक्ट्स फ़िलहाल हमारे पास नहीं है, मैं सैलरी कम में काम करने के लिए रेडी हूँ और मेरे को पता है कि वहाँ पे हमारी सेल्स टीम्स हैं, तो मैं मे बी उनके साथ कॉल्स पे जाके प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट्स के डेमोज बना के इस तरह से हेल्प कर सकता हूँ लोकली वहीं बैठ के अपनी सेल्स की टीम को, जिससे कि बिज़नेस हम और ज़्यादा और अच्छे से लेके आ पाएंगे। तो and once we get the project then I will start working on that specific project. देखो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इसमें कोई गारंटी है कि आपका एम्प्लॉयर बोलेगा कि हाँ ठीक है, बट आप अगर एक बिजनेस माइंडसेट के हिसाब से सोचोगे तो जो एम्प्लॉयर है उसको हमेशा चाहिए होता है फ्रंट फेसिंग सेल्स ज़्यादा लेके आना, इन चीज़ों पे काम करता हूँ। डिलीवरी तो बाद में हो ही जानी है एक बार प्रोजेक्ट आ गया तो। तो आपको उसी को पिन पॉइंट करना है, आपको संभव उनको ये यकीन दिलाना है कि जब आप यहाँ पे आओगे तो नंबर एक आप अपनी सैलरी में कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हो, जहाँ पे लेट से आपको मान के चलते कि आप एक ठीक ठाक कंपनी में आ रहे हो जहाँ पे लेट से हंड्रेड थाउजेंड डॉलर का सैलरी नॉर्मली देते हैं वो, तो आपने बोला कि यार I am ready to come even if you give me seventy thousand dollars, आपने तीस हज़ार अपने कम कर दिए। एंड वंस I am there, हमारी वहाँ पे जो सेल्स की टीम्स है मैं उनके साथ कॉल्स पे जाऊँगा ताकि मैं टेक्निकल साइड से उनको उन कॉल्स पे हेल्प हेल्प कर पाऊँ। फिर जैसे कई बार होता है कि कस्टमर्स आपको कॉन्ट्रैक्ट देने से पहले आपके कुछ बोलता है कि ये मेरे को डेमो बना के दिखाओ या पीओसी बना के दिखाओ या ऐसा कुछ, तो वहाँ पे आप बोल सकते हो कि मैं वहाँ बैठ के ये बहुत सारे डेमोज और बहुत सारे पीओसीज वगैरह बनाऊँगा, जिससे कि हमारे कस्टमर्स को आ, हमें you know trust करने में आसानी रहे, हमें प्रोजेक्ट्स मिलने में आसानी रहे, हमारी सेल्स टीम को मैं इस तरह से हेल्प कर पाऊँ। ये आपने छलका दिया तो इसके बाद देखो दो चीज़ें होंगी यार। एक तो आपका एम्प्लॉयर को हो सकता है ऐसा लगे कि यार बंदा सैलरी भी कम ले रहा है, सत्तर हज़ार सत्तर हज़ार में यहाँ पे मेरे को अच्छा बंदा मिलना नहीं है अगर मैं यहीं का लोकल बंदा ढूंढता हूँ तो। और दूसरा जो ये कह रहा है कि सेल्स के डेमोज बनाएगा, सेल्स की कॉल पे टेक्निकल साइड से हेल्प करेगा और जिससे कि प्रोजेक्ट्स और सेल आने में आसानी होगी, तो that make sense. अगर ऐसा उनको लगता है, वो बोलते हैं कि ठीक है let's do that, ठीक है, तो आप ऐसा करना बिल्कुल, इसमें सोचना मत क्योंकि उसी कंपनी के साथ आप आओगे तो अच्छा है। और यहाँ पे आने के बाद जैसे ही आपको प्रोजेक्ट मिल गया may be first three months में, उसके बाद then you can renegotiate with your employer saying कि भाई आ, अभी मैंने पहले कॉम्प्रोमाइज़ किया था बट अभी प्रोजेक्ट आ गया तो लेट्स रीनेगोशिएट, और वहाँ पे आप जो शुरू में आपको सैलरी मिलना था वहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो। और वो आपका एम्प्लॉयर मान जाता तो ठीक है, नहीं मानता आपका एम्प्लॉयर नेगोशिएट करने में इस टाइम पे, या आपका एम्प्लॉयर इनिशियली बोल देता है कि नहीं यार I know thank you you are compromising कि सत्तर हज़ार दे दो फिर यहाँ पे बुला लो, बट मेरे पास इतने भी रिसोर्सेज अभी नहीं है, तो ये दूसरी सिचुएशन हो गई। और ऐसे सिचुएशन में हमें दोस्त क्या करना है, कि मतलब मैं अपना ऑब्जर्वेशन बता रहा हूँ, अपनी थिंकिंग बता रहा हूँ, हर एक की अलग होती है, कई लोग अलग तरीके से सोचते हैं। मेरा सोचना साफ साफ ये है कि यार एक एम्प्लॉयर और एक एम्प्लॉय के बीच में जो जो रिलेशनशिप होता है वो एक फॉर प्रॉफिट रिलेशनशिप है कि जब तक आ, हम उनको अच्छा काम करके दे रहे हैं, सैलरी हम अपनी जस्टिफाई कर रहे हैं, they will keep keep us. और उनके साथ भी ऐसा है, जब तक उनको हमसे कोई सस्ता अच्छा बंदा नहीं मिलता तो हमारा काम चल रहा है। The day that doesn't happen we might be all togethering. तो इसलिए ये दिमाग में मत सोच के चलो कि तुमने अपने एम्प्लॉयर के साथ कोई H1b visa उसने फाइल कर दिया तो उसके साथ तुम्हारा जन्मों जन्मों का रिश्ता जुड़ गया है। जितनी जल्दी तुम ये बात समझ जाओगे उतनी जल्दी अच्छा है। तो अगर तुम्हारी दाल नहीं गल रही है, नेगोशिएट करके तुम यहाँ पे नहीं आ पा रहे हो, तो भाई बाहर निकलो और ट्राई करो यहाँ पे आने का। मैं अगेन ये बात अभी थोड़ा डिटेल में जाते हैं इसमें कि ये कैसे करना है, बट अगेन मैं इसी बात को दोहराऊंगा कि तुम्हें एच वन मिला है तीन साल का। जितना ज़्यादा तुम वहाँ पे अपना एच वन वेस्ट करते जाओगे तुम्हारे चांसेस मेरे हिसाब से उतने ही कम होते जाएंगे यहाँ पे आने के। ठीक है, लास्ट में अगर तुम्हारा एक साल का वीज़ा बचा और तुमने बाकी एम्प्लॉयर्स को रीच आउट करना शुरू किया तो उनके दिमाग में भी ये रहेगा कि यार एक साल के लिए पहले मैं इसको लेके आऊँगा, फिर इसका रिन्यूअल करूँगा। So this is what I think. तो हमें क्या करना है ऐसे टाइम पे, हमें दो चीज़ें करनी है। दो चीज़ क्या एक ही चीज़ करनी है बट दो तरीक़ों से करनी है। सबसे पहली चीज़ तो दिमाग में बैठा लो कि it is absolutely possible to find a prospective employer right when you are in India with H1B who would be ready to transfer your H1B. It's absolutely possible. जब मैं बारह पंद्रह साल पहले, बारह साल पहले लगभग मेरे को इंडिया में कॉल आया था अमेरिका से, मैंने अप्लाई भी नहीं किया था, मेरे पास एच वन भी नहीं था, वो मेरा एच वन करने के लिए रेडी थे। वो एक अलग कहानी है, मैंने एक और वीडियो बनाई है, मैं यहाँ पे कहीं लिंक कर दूंगा। बट ये सोच के आपको रोज़ का आधा घंटा निकालना है आ, सिर्फ इसी चीज़ के लिए, जिसमें आपको अपनी आ, जो है कि प्रॉस्पेक्टिव अमेरिकन एम्प्लॉयर हंट शुरू करना है। तो वो हंट में दो दो तरीके हो सकते हैं। पहला तो एक मैंने वीडियो में बड़ा डिटेल में बताया कि how to find H1b sponsor, तो मैं यहाँ पे एक लिंक कर दूंगा, उसमें आप डिटेल में जाके देख सकते हो कि कैसे आपको लिंक्डइन पे वेरी पर्सनलाइज तरीके से एम्प्लॉयर्स को रीच आउट करना है, रादर देन भेड़ चाल की तरह पोर्टल पर जाके अप्लाई कर दिया और वो सब। एक तो तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका जो कि काफ़ी सारे भाइयों ने वीडियोस में सवाल कहीं पूछा हुआ था, एक सुमित चौधरी भाई ने पूछा हुआ था लेटेस्ट वीडियो पे, चौधरी साहब राम राम। तो आ, सुमित ने ये पूछा हुआ था कि उनको कोई कंसल्टिंग कंपनी मिली है, क्योंकि उनका एम्प्लॉयर एच वन लगने के बाद भी अमेरिका लेके नहीं आ पा रहा है उनको, एक उनको कंसल्टिंग कंपनी मिली है जो आ, उनके वीज़ा का ट्रांसफ़र का टेक केयर करेगी, फ़्लाइट की टिकट का टेक केयर करेगी। हालांकि उनकी जब यहाँ पे सैलरी शुरू होगी तो उसमें से फ़्लाइट के टिकट के पैसे वो काट लेंगे, और जो उनका फाइनेंशियल अरेंजमेंट होगा वो हुआ सेवेंटी थर्टी का। तो जितनी भी सुमित भाई की बिलिंग होगी, फॉर एग्जांपल सुमित की बिलिंग हुई हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स, तो seventy percent he will keep it and thirty percent will go to that एम्प्लॉयर जो उनको यहाँ पे कंसल्टिंग कंपनी लेके आ रही है। तो उन्होंने पूछा हुआ था ऐसे टाइम पे क्या करना चाहिए। तो मेरे भाई पहले तो पहला वाला आ, काम करना चाहिए कि try to negotiate with your employer if you can. अगर वहाँ पे बात नहीं बनती है देन अपने आप से एक हफ़्ता दो हफ़्ता बैठ के लिंक्डइन वाला वो वीडियो देख के उससे अपने आप रीच आउट करो यहाँ पे एम्प्लॉयर्स को। तभी भी बात नहीं बनती है तो then consider these consulting companies as your last option, क्योंकि again your first objective is to come here at any cost before you uh, lose your H1B uh, duration जो तीन साल का है। तो अगर कंसल्टिंग कंपनी कह रही है कि सेवेंटी थर्टी कर रहे हैं, go for it. The only thing that I would tell you is be a bit cautious. सबसे पहले तो कोई भी उनको अपफ्रंट पेमेंट मत करो। अगर वो बोलते हैं कि यार फाइव थाउजेंड डॉलर दो और हम ये करेंगे, तुम्हें ट्रेन करेंगे, ऐसा कुछ है तो भाई just get rid of them, ऐसा नहीं करना है। और दूसरा, आजकल बड़ा इजी है, सब कुछ गूगल पे मिल जाता है। जो भी कंपनी का नाम है आ, उस कंपनी का नाम सर्च करो, उसकी जो यहाँ पे अमेरिका में जिसकी फर्म है, of course it it has to be an American employer, that's the only way they can transfer your H one B. So जो उस भी अमेरिकन कंपनी का नाम है, जो भी यहाँ पे क्या चलता है, एल एल सी चलता है ना, लिमिटेड लाइबिलिटी कॉरपोरेशन है या एस कॉर्प है या जिस भी तरह की कंपनी है, वो गूगल पे जाओ, यहाँ के डाल के देखो तो तुम्हें पता चलेगा कि वो कंपनी कितनी पुरानी है, कब रजिस्टर हुई थी, डायरेक्टर्स उसके कौन है, और you can easily figure out कि उसका रेवेन्यू अप्रॉक्सीमेटली किस रेंज में आता है, is it less than million dollars, multi million dollars, जिससे कि तुम्हें थोड़ा बहुत आइडिया लग जाएगा कि भाई ये ऐसा फ्रॉड वाला सिस्टम तो कोई नहीं है। Plus you are not making any upfront payment, and if they are still investing money to transfer your H1B, क्योंकि उनका भी थोड़ा एफर्ट और पैसा लगेगा उसमें, without taking anything from your pocket, I think it it might be a decent one to go with. और यहाँ पे बट एक चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि यार अगर वो सेवेंटी थर्टी वाला हिसाब या एटी ट्वेंटी वाला या हिसाब बोल रहे हैं तो you shouldn't be signing a long term contract. It it shouldn't be like कि भाई पहले दो साल आप जॉब चेंज नहीं कर सकते और तीस परसेंट आपको हर महीने हमको देना पड़ेगा पहले दो साल तक, that might be too much. तो रीनेगोशिएट ऑन दैट. और उसको अगर ऐसे तीन महीने का है और I would say छः महीने का भी है, then also I think it is okay. अगर मैं तुम्हारे जगह होता तो तीन छः महीने का सेवेंटी थर्टी करना पड़ता तो मैं कर लेता, अगर मेरी बाकी किसी तरीके से बात नहीं बन रही थी तो। And once you are here, the your objective should be कि जैसे ही तुम्हारा वो तीन या छः महीने ख़त्म हो रहे हैं, you should be ready to switch right away.
और उसके लिए जब तुम्हारे पास जो इंडिया में टाइम मिलेगा ये सारी प्रोसेसिंग के दौरान, उसमें इंडिया में ही अपना सारा स्किल सेट अपग्रेड करो। जो भी तुम्हारे फील्ड के सर्टिफिकेशंस हैं, जिस टेक्नोलॉजी में तुम हो वो सारे सर्टिफिकेशंस करो। इंडिया से एकदम पावर पैक बन के यहाँ पे आओ। जो भी तुम्हारे उसमें कमी है, चाहे कॉम स्किल्स हैं चाहे टेक्निकल स्किल्स हैं, सब पे काम करके अच्छे से उसको रिफाइन करके यहाँ पे आओ। यहाँ पे आते ही जैसे ही तुम्हारा तीन से छः महीने का उस कंसल्टिंग कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट है, उसी में ही कीप ट्राइंग कि the day your contract gets over you are just ready to move to another job. और उसके लिए डे वन से अप्लाई करना शुरू कर सकते हो, डे वन से ही तुम इंटरव्यूज़ वगैरह देना शुरू कर सकते हो। कई लोगों को ऐसा लगता है कि यार यहाँ पे मेरे को छः महीने रुकना है तो मैं बाद में ट्राई करूँगा। मेरे दोस्त, जो अच्छी कंपनीज़ होती हैं ना, मतलब अच्छी से मतलब जो बहुत अच्छी कंपनीज़ होती हैं, मैंने यहाँ पे कुछ टेक्निकल प्रोडक्ट कंपनीज लिस्ट भी की हैं, आप जाके उनका कॉम्पनसेशन स्ट्रक्चर वगैरह देख सकते हो इस वीडियो में। तो वो लोग एब्सोल्युटली वेट करते हैं unless they have you know urgency to hire somebody right away कि कोई छोड़ के चला गया। बड़ी कंपनियाँ हमेशा जो है एक you know क्या बोलते हैं उसको यार, बफर लेके चलती हैं। ऐसा नहीं कि उनका एक एम्प्लॉय जब चला गया तो ही वो दूसरा ढूंढेंगे। दे ऑलवेज हैव बफर, खासकर बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज में। तो तुम अगर डे वन को अप्लाई करते हो, दूसरे महीने तुम्हारा इंटरव्यू प्रोसेस करके तुम्हारा सिलेक्शन हो जाता है, एंड you tell them कि I need to wait for four months because of X Y reas X Y Z reason, they would wait for you. I have experienced it personally. ठीक है, मैंने मेरे इंटरव्यूज़ ख़त्म हो गए थे दिसंबर में, मैंने कंपनी ज्वाइन की थी जून में, so it was a gap of six months. तो और दूसरा कई बार ये भी होता है कि if they really want you right away and they know कि तुम्हारा कहीं पे कॉन्ट्रैक्ट है या नोटिस पीरियड चार महीने का है या तीन महीने का है और तुम्हें वहाँ पे कुछ पैसा देना पड़ेगा, they will pay you some sort of joining bonus और you know they will buy out your notice so that you can just वहाँ पे पे किया और यहाँ पे आ गया। तो डे वन से यहाँ पे आके तैयारी कर सकते हो। ठीक है, सत्रह अठारह मिनट का वीडियो हो गया, बात करते करते रिकैप करता हूँ। तीन चीज़ें। सबसे पहली चीज़, do every damn possible thing, of course it should be legal, to be here. Do not waste your H1b sitting idle in America and looking at your employer कि भाई फाइल कर दो, फाइल कर दो। जाके उससे फिगर आउट करो रीज़न क्या है, क्यों नहीं फाइल कर रहा है। रीनेगोशिएट करो कि भाई सर, सर मैं सस्ते में आ जाऊंगा, वहाँ पे मैं सेल्स लाने में हेल्प करूँगा सेल्स टीम को। बुलाते हैं अच्छी बात है, नहीं बुलाते हैं तो भाई बाहर निकलो मार्केट में। मेरा ये एक वीडियो मैंने बनाया हुआ एच वन पे कैसे स्पॉन्सर ढूंढना है इंडिया में बैठे बैठे, वो वॉच कर लो, इसमें हो सकता है आपको कुछ सेंसिबल चीज़ें मिलें। वहाँ भी बात नहीं बनती है तो फाइनली जो कंसल्टिंग कंपनीज हैं, मेरे को पता नहीं है कि कौन सी हैं कौन सी नहीं है, मेरे को थोड़ा इन पे ट्रस्ट कम रहता, बट अगर आपको ऐसी कोई मिल रही है जिसका you know company अच्छी डली हुई है, डायरेक्टर्स वगैरह आपने देख लिए हैं, कंपनी का रेवेन्यू देख लिया है, कब रजिस्टर्ड हुई है फर्म वो देख लिया है, हर तरह से आपको ठीक लग रहा है, वो कंपनी आपसे कोई अपफ्रंट पैसा नहीं मांग रही है, नहीं बोल रही कि हमारे साथ ट्रेनिंग कोर्स करो तब ये करेंगे वो करेंगे, then you should go with them, it's okay, but don't sign a long term uh, contractual agreement. Uh, अगर वो अपफ्रंट मांग रहे हैं कि यार हम हमारे यहाँ से हज़ार डॉलर की ट्रेनिंग करो तो हम आपका एच वन ट्रांसफ़र या फाइल कर देंगे, then somehow I think कि वहाँ पे थोड़ा गोचा होता है तो वो हज़ार डॉलर दे के बैठ जाएंगे, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो यार सुमित भाई एंड बाकी जो भाइयों का इस तरह के सवाल थे, होपफुली मैं अपनी अंडरस्टैंडिंग एटलीस्ट इस वीडियो में शेयर कर पाया हूँ। और कोई सवाल है तो यार feel free to put them under this video और any of the videos, and I will be happy to to collaborate if I can. With that, आप जहाँ भी रहें uh, खुश रहें, तनाव न लें, सेहत का ध्यान रखें। H1b मैं हमेशा कहता हूँ कि it's it has been like a life turning opportunity for me, and I am sure if you use it with the right mindset, negative चीज़ें छोड़ के, it can do wonders for you too. ठीक है, चलिए टेक केयर, बाय बाय।